solve the following system of lineage equations by kramer rules kramer rule अब उपर हमने एक question में किया था कि आपने system को solve करना है 3 cross 3 का लेकिन हमने आपने inverse of the matrix use करना था to solve the system यहाँ पर हमने kramer's rule use करना है तो mostly चीज़ सेम ही है सबसे पहले आपने इसको matrix form में लिखना है तो coefficient of x1 जा है वो पहले column में आ जाएंगे x या x1 या x दूसरे में y के coefficients आएंगे चुनकि यहां पर y दिया हुए और फिर तीसरे में z के coefficients आ जाएंगे फिर यहां हमारे पास x, y और z matrix आ जाएगा फिर equals to right hand side 1, 4 और 17 आ जाएगा अब हमारे पास यह matrix A है यह हमारे पास capital x है और यह b again अब चुनकि हमें inverse के तुरू नहीं करना तो हम पहले यह find करेंगे कि A determinant equal to 0 नहीं आना चाहिए अगर यह आ गया तो solution possible नहीं है अगर यह not equal to 0 आता है तो solution possible है इसलिए हमें पहले क्या find करना है A determinant check करना है तो A हमारे पास matrix given है इसका determinant क्या होगा कि हम इसको determinant form में लिख देते हैं अब आप determinant row के बाज row wise भी कर सकते हैं column wise भी कर सकते हैं तो हम row one wise करते हैं पहली entry और उसके बाद पहला row और पहला column जावो ignore करके हम determinant की form में लिख देते हैं बाकियों जो बच जाता है 562-36 इसी तरह फिर next बार में हम minus लिखते हैं और again इस row को और इस column को ignore करके जो बच जाता है उसको हम determinant form में लिख देते हैं और फिर हम plus तीसरी entry लिखते हैं और उसी column और उसी row को ignore करके जो बाकियों बच जाता है उसका हम determinant निकाल देते हैं true क्रास true का determinant is easy अब इन दोनों को multiply किया minus इन दोनों को multiply किया इसी तरह इन दोनों को multiply किया साथ में इन दोनों को with a negative sign फिर इन दोनों को multiply किया तो 6 minus इन दोनों को multiply किया जिसों minus 45 इसको simplify करके swap किया तो हमारे पास आए minus 69 which is not equal to 0 इसका मतलब है कि solution possible है solution exist करता है अब हमने क्या करना है कि हमने आप x की value कैसे निकाल सकते है x की value होगी determinant of a1 divided by determinant of a ठीक है इसी तरह y की value क्या होगी determinant of a2 divided by determinant of a और z की value होगी determinant of a3 divided by determinant of a अब a1, a2, a3 क्या है even होगा कि आप जब a matrix के अंदर matrix a के अंदर जो कि हमारे पास यह वाला matrix है इसमें आपने पहले column में यूंकि x के coefficients है इसको हम replace कर देते हैं किसी इसके साथ right hand side के साथ तो 139 replace हो जाता है right hand side के साथ जो कि b है हमारे पास तो यह था कि यह b की value थी b matrix की 1, 4 and 17 तो हमने पहले column को जो कि coefficient of x था उससे replace किया तो हमारे पास a1 matrix आ जाता है अब हमने इसका determine निकालना है a2 क्या होगा हम matrix a में second y के coefficient को replace कर देंगे b के साथ और a3 में हम क्या करेंगे third column को replace कर देंगे b के साथ तो अब पहले हम a1 को निकालते है अब again first entry as it is बाकी वही determinant का method और determinant का method फिर minus 1 और इनको छोड़के और third में फिर plus 1 और इनको छोड़के आपने simple इसका determine निकाल देना है और determine का भी rule है इनको multiply करे minus इनको multiply कर दे क्योंके हमारे पास ये भी लिजाती है इसी तरह ये becomes minus 23 a1 हमारे पास आ गया a2 में हमने देके क्या किया second a के अंदर सिर्फ second entry second column को हमने b से replace कर दिया और exactly same manner से हमने उसका determine निकाल दिया फिर फिस्ट entry इनको छोड़के फिर minus 1 फिर ये वारा entry with minus इनको ignore करके फिर ये वाली entry plus के साथ इनको ignore करके तो determined आ गया 69 a3 में अब हमने क्या किया कि third column को हमने replace किया b के साथ और exactly same manner से हम determine निकालेंगे पहली entry plus के साथ इनको ignore करके दूसरी entry minus के साथ इनको ignore करके और तीसरी entry plus के साथ इनको ignore करके determine निकाल दे which is 23 हमारे पास a1, a2, a3 के determine आ गया हुआ है a अल्यदी हमारे पास है x किस कीकल होता है 1 determine divided by a which is minus 23 divided by 69 ठीक है minus 69 तो minus minus cancels 23 by 3 is 69 1 over 3 आ गया y2 determined by a minus 69 by minus 69 minus minus cancel plus 1 आ गया और z जाए a3 determined divided by a determinant तो 23 divided by minus 69 है तो 23 times 3 is तो minus 1 over 3 आ गया तो यह हमारे पास entries है x, y और z की 3 is का solution आ गया